प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी मंगलवार को उतर प्रदेश के पीले भीत से सियासी समीकरण को साधने पहुँचे थे इस दोरान उन्हें यूपी सरकार के लोक निर्माण मंत्री और बीजी प्यूमिद्वार जितिन प्रसाथ के पक्ष में पीले भीत ड्रमंड इंटर पर चुनावी जनसवा को संबोदे किया लेकिन एक सवाल जो अभी भी उठ रहा है वरुण गांधी को लेकर कि आखिर वरुण गांधी मंच पर नजर क्यों नहीं आए पीली भीत से बीजेपी ने वरुण गांधी की जगा जेतिन प्रसाथ को उमिद्वार बनाया है लेकि प्रसाथ की जनसवा से भी दूरी बनाई थी लेकिन अब वाफियम की रैली में भी नजर नहीं आए पीली भीत से वरुण गांधी दो बार की सांसद रह चुके हैं लेकिन इस बार उनका टिकट बीजेपी ने काट गिया है हलाकि बीते दिनों वरुण गांधी को लीकर अगतार उठ रहे हैं और उनके द्वारा छेतर के साथ पार्टी से बनाई गई दूरी काफी ज़्यादा चर्चा का विश्या बनी हुई है गोर तलब है कि प्रधान मंतरी ने रैली के जरिये तराई के इस जिले के आसपात की लोग सबा सीटों का भी चुनावी गर्णित स कादनी की कोशिश की है इन सीटों में बरेली शाजहापूर बदाइम और लखीम पुर्वाद हो रहा शामिल है उनके मंच पर सीट पर पहले चरण के दौरान 19 अपरेल को वोटिंग होने वाली है लेकिन वरुन गांजी की बीजेपी से दूरी अपने आप में कई सवाल ख़वर में इतना ही आपके साथ मैता सीराज देखे रहें नेक्शनेंट पॉलिटिगल बाई